नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर लेकर आ गए हैं Les Giblin की फेमस बुक बेचना कितना आसान है का अध्याय चार। यदि आप लोगों को यदि आप लोगों का साथ चाहते हैं तो उनके स्वभाव को ध्यान में रखना सीखें, न कि अनदेखा करें। जब आप किसी की सहमति चाहते हैं तो पहले खुद सहमत होना सीखें। सहमत होने की कला सीखना। अक्सर यह देखा गया है कि जो विधि और तकनीक बहुत सरल होती है, सबसे कारगर भी होती है। सहमत होने की कला जिसने सीख ली वह न सिर्फ बेहतर संबंध स्थापित कर पाता है बल्कि बेहतर ढंग से बिक्री कर पाता है। इस कला को सीखने के चार सरल विधि हैं जिनके जरिए आप आसानी से उन्हें सीख सकते हैं। ग्राहक के साथ सहमत रहें। यह काम उतना सरल नहीं है जितना आप समझ रहे हैं, बल्कि दूसरों के साथ असहमत होना ज़्यादा आसान होता है। एक बुद्धिमान व्यक्ति वही है जो ग्राहक के अकॉर्डिंग अपने आप को एग्री कर लेता है। एक बुद्धिमान व्यक्ति ही उस वक्त सहमत हो सकता है जब सामने वाला व्यक्ति गलत हो। आपका ग्राहक चाहे गलत हो, आक्रामक हो, चाहे निरर्थक बहस कर रहा हो, आपको हर स्थिति में शांत रहना है। शांत रहेंगे तभी उसे अपने पक्ष में कर पाएंगे। यह महज एक तकनीक नहीं, यह वास्तव में जीवन दर्शन है। जिस प्रकार आप देखते हैं कि लोग आपसे बिना बात की बहस करते हैं क्योंकि उनके पास कोई और रीज़न नहीं होता आपसे बात करने का, तो वो बहस ही करने लग जाते हैं। तो बहस को ख़त्म करने का सबसे आसान तरीका है आप उनसे एग्री हो जाएं। यह खुलकर कहें कि आप उनसे सहमत हैं। सहमत होने भर से बात नहीं बनती। जब आप खुलकर कहते हैं कि सामने वाले व्यक्ति से सहमत हैं तो इसका बड़ा ही सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आप कुछ ऐसा कह कर देखें, बिल्कुल ठीक कहा आपने, मैं आपसे पूरी तरह सहमत हूँ। आप देखेंगे कि तत्काल ही सामने वाला व्यक्ति आपके प्रति नरम पड़ जाएगा। आप सोच में पड़ जाएंगे कि ज़िंदगी में आप हमेशा तो सबके साथ सहमत नहीं रह सकते, इसका भी उपाय है। सेल्स के क्षेत्र में पहली कोशिश तो यह होनी चाहिए कि ग्राहक के साथ सहमत हो, उसे अपने पक्ष में करें। मगर यह मगर जब यह संभव न हो तो क्या किया जाए? असहमति खुलकर न दिखाएं। ऐसी स्थिति का सामना हर सेल्स कर्मी को करना पड़ता है और जब वह चुप जब वह चाह कर भी ग्राहक के साथ सहमत नहीं हो सकता, ऐसी स्थिति में चुप रहना ही बेहतर विकल्प है। यदि असहमति दिखानी ही पड़े तो वह दबी हुई होनी चाहिए, न कि मुखर।
जब आप यह महसूस करते हैं कि किसी व्यक्ति के साथ सहमत नहीं हो सकते, तो ऐसी स्थिति में कुछ ऐसा कहने से पहले चार सेकंड का विराम लें और खुद से प्रश्न पूछें, क्या मेरा असहमत होना ज़रूरी है? क्या मेरे असहमत होने से समस्या का समाधान हो जाएगा? या क्या इस, इससे मुझे या सामने वाले व्यक्ति को कोई फ़ायदा होगा? यदि असहमति व्यक्त करने से पहले खुद यह प्रश्न पूछते हैं तो आप महसूस करेंगे कि ज़्यादातर असहमतियाँ निरर्थक होती हैं, जिनका कोई मूल्य नहीं होता और उनके पीछे सिर्फ अहम का टकराव होता है जो आपके अहंकार से पैदा हुई है। इस सिद्धांत को अपने जीवन में उतार लें कि आप नितांत आवश्यक न हो किसी के साथ कभी भी बहस या असहमत नहीं होंगे। एक सुझाव यह भी है, यदि असहमति व्यक्त करना पड़े तो साथ में थोड़ी सी सहमति भी जोड़ दें। उदाहरण के लिए, आप ठीक कह रहे हैं मिस्टर ग्रिफन, मगर मेरा सुझाव यह है कि मैं आपकी भावना को समझता हूँ मिस्टर जोन्स, लेकिन क्यों नहीं हम इस तरह से इस विषय को सोचें। आप देखिए, इसमें जब आप पहले पॉइंट पर आप उनसे एग्री हो गए हैं और साथ के साथ आपने जो बातें बोली उनको सुझाव के तौर पर पेश कर दिया, यह उनको इस प्रकार से लगेगा कि कहीं ना कहीं हो सकते हैं वो भी गलत हैं। अपनी गलती तुरंत स्वीकार लें। हम सब हम सब ऐसे लोगों को ज़्यादा पसंद करते हैं जो अपनी गलती स्वीकारने में देर नहीं करते। गलती स्वीकार करने में शर्म नहीं महसूस होनी चाहिए। आप खुलकर और सामने वाले खुल को खुलकर सबके सामने गलती स्वीकार करने की आदत डालें। इससे आपके प्रति लोगों का सम्मान बढ़ेगा ही और घटेगा नहीं। अक्सर देखा गया है कि सेल्सकर्मी अपनी गलती जल्दी नहीं स्वीकारते, यह दूसरों पर दोषारोपण करते हैं और इससे मामला शांत होने की जगह बिगड़ते जाता है। वह अंतहीन बहस का हिस्सा बन जाता है। वहीं अगर गलती तुरंत स्वीकार ली जाए तो मामला तुरंत शांत हो जाता है। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति थियोडोर रूजवेल्ट ने कहा था, कोई भी व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा चार चार में से तीन बार सही हो सकता है। गलती हम सबसे होती है और होती ही रहेगी। जो लोग गलती स्वीकारने में देर नहीं करते वही जीवन में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आज अध्याय चार समाप्त हो चुका है। आपको कैसा लगा? Please like, subscribe and share.